नमस्कार, वीडियो नूमर 74, एक्सरसाइज नूमर 7.2, पेज नूमर 1 कुशन 1, उस बिंदु के निर्देशांग याद करो, जो दी गई रेखा खंड को M अनुपात N में विबाजित करता है देखें, 7.2 में एक अपने लिए new topic है, कि कोई भी बिंदु, दी गई रेखा खंड को विबाजित करता है और वह दो बागों में विबाजित करता है, माना एक बाग M है और दूसरा बाग N है तो उस बिंदु के निर्दे शांग को याद करना है, माना कि वह रेखा खंड A B है और M अनुपात N में विबाजित करने वाला बिंदु P है तो माना बिंदु P के निर्दे शांग है X, Y है और A के निर्दे शांग minus 1, 7, B के निर्दे शांग 4, minus 3 जैसे यहाँ पर देखो, एक डाइग्राम से दिखते हैं कि यह कोई भी एक रेखा खंड रहे है A, B यह बिंदु P, A, B को विबाजित करता है तो दो बाग हो जाएंगे, एक और दो माना कि इस बाग कमाप M है और इस बाग कमाप N है तो यह अनुपात हो गया, M, अनुपात N मतलब कि बिंदु P, A, B, रेखा खंड को M, अनुपात N में विबाजित करता है यह अनुपात ले रहे हैं आपन माना कि इसका माप अपन ले रहे है 8, और यह माप है 4 तो देखो, 4 से कट करो, 4 दुनिया, 4 एकम 4 तो 2 अनुपात 1, ठीक है, तो बिंदु P, A, B को 2 अनुपात 1 में विबाजित करता है यह अपन ने सिर्फ एक एक सामपल लिया है यह आपको कंसिडर नहीं करना है, ओके तो अभी देखो, कि 2 अनुपात 3 में विबाजित कर रहा है यह प्रस्ना में दिया हुआ है, तो उस बिंदु के निर्देशांग ज्याद करो ठीक है, A, B रिखा खंड को 2 अनुपात 3 में विबाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांग ज्याद करना तो माना कि वह बिंदु P, X, Y है A, माइनस 1, 7 लिया, B, 4, माइनस 3, 2 अनुपात 3 मिन्स M, अनुपात N कितना है, 2, रेशियो 3 तो M का मान 2, N का मान 3, X, 1 यहाँ पे देखो, मैं सुत्र से ही समझा देता हूँ अब बिंदु P के निर्देशांग का पनने क्या माना है, X, Y तो X निर्देशांग होता है, M, X2, प्लस N, X1, अपॉन M, प्लस N बिंदु P का वाइद निर्देशांग होगा, M, Y2, प्लस N, अपॉन M, प्लस N यहाँ पे देखो, M कितना है, 2, N की वेल्यू 3 पहले सब रखतो, M कितना है, N कितना है, X1, Y1 X1, Y1, X2, Y2, यह सब ही रखा, फिर X इस वाले सुत्र में रखना है M का मान, X2 का मान, N का मान, X1 का मान, M और N का मान, यह सब रखा इसको स्वाल किया, तो X मिलेगा 1, इसी प्रकार Y का मान ज्याद करने के लिए इसके अंदर सब के मान रखना है, M का मान रखेंगे, N का मान रखेंगे, Y1 का रखेंगे, Y2 का रखेंगे तो देखो, M का मान रखा, Y2 प्लस N, Y1 अपॉन M प्लस N, इसको स्वाल करेंगे, तो मिलेगा 3 तो बिंदू जो P है, X, Y उसके निर्देशांक मान दा था और उसका मान है 1, 3 मिन्स X का मान एक और Y का मान 3 तो ये क्या हो जाएगा उसका अंसर, ओके Q2 देखिए, इसमें दिया हुआ है, कोई भी एक रिखाखंड A भी है उसको तीन भागों में विबाचित करने वाले बिंदू के निर्देशांक देखो, ये A और ये B, ये पूरा एक रिखाखंड A भी है इसके तीन भाग, ये 1, 2, 3 तीन भाग कैसे होंगे, दो बिंदू इसको विबाचित करेंगे एक तो बिंदू P और एक करेंगे Q बिंदू P के लिए M अनुपात N कितना होगा, एक अनुपात दो क्योंकि P के पहले एक बागे और P के बाद में दो बागे बिंदू Q के लिए, Q के लिए देखो, Q के पहले कितने बागे, दो बागे और Q के बाद में एक बाग है तो M अनुपात N हो जाएगा दो अनुपात 1 और उसके बाद आपको इसके निर्दिशांग और Q के निर्दिशांग ज्याद करना है कैसे करोगे यह X1, Y1 X2, Y2 बिंदू P के निर्दिशांग ज्याद करोगे तब क्या लेना है M का मान एक लेना है N का मान दो लेना है और इसके माना की मान लेते हैं X1, X, Y और इसके निर्दिशांग लिया X-Y- जब आप X-Y ज्याद करो तो M का मान एक लेना है N का मान दो लेना है X1, Y1 और X2, Y2 जब क्यों के निर्देशनांग याद करो X-Y- तो X-के लिए और Y-के लिए M और N कमान कितना लोगे 2 M कमान N कमान एक लेना है बागी X1 Y1 X2 Y2 कौन से वाले फोर्मूला में रखना है इस वाले फोर्मूला में इनसे प्रस्न दो बार करना है एक बार M अनुपात N को कितना लेना है एक अनुपात तो तो वो X-Y मिलेगा दूसरी बार वापस करना है उसमें X-डेस और Y-डेस मिलेगा और उसमें M अनुपात N लेना है दो अनुपात एक इस दो बार आपको X Y कमान गयात किया फिर एक्स डेस और वाय डेस का मांद याद करने हूँ नेक्स देखो कोशन नूमबर चो त्री है वो आपको मैं सेल्फ प्रेक्टिस के लिए दे रहा हूँ और कोशन नूमबर फोर देखिए वीडियो नूमर सेवेंटी फोर पेस नूमर टू इसमें बिन्दू P माइनस 1,6 AB को किस अनूपात में विबाजित करता है किस अनूपात में मिन्स M अनूपात N में उसमें विबाजित करता है तो माना बिन्दू P AB को K अनूपात 1 में विबाजित करता है M और N को क्या माना K अनूपात 1 तो आपन को के का मान गयाद करना है यह X1, Y1 यह X2, Y2 और यह X, Y विपाजित करने वाले बिंदू के निर्दे शांक देखो माना बिंदू P A, B को K अनुपाद 1 में विपाजित करता है के का मान गयाद करना है तो वो क्या मिल जाएगा M अनुपाद N A कितना है, माइनस 3, 10 X1, Y1 का मान लिखा B कितना है, 6, माइनस 8 X2, Y2 लिखा M, क्या माना अपनने K नुपाद 1, तो M का मान K और N का मान 1 बिंदू जो विपाजित करने वाला बिंदू P है उसका X निर्दे शांक होता है M X2 प्लस N X1 अपन M प्लस N इसके अंदर M, N, X1, X2 M और N का मान रखा तो यहां से देखो सब का मान रखने के बाद अपन को यह मिलेगा यहां पर क्रोस मल्टिप्लाई करना ऐसे X प्लस 1 को माइनस 1 से मल्टिप्लाई 6K माइनस 3 3 को X से मल्टिप्लाई किया यहां पर देखो ब्रैकेट ओपन करेंगे माइनस K माइनस 1 6K माइनस 3 माइनस K को इधर लियाएंगे तो प्लस K हो जाएगा तो 6K प्लस K कितना हुआ यह 7K और यह माइनस 1 है माइनस 3 को इधर लियाएंगे तो प्लस 3 तो यहां पर 7K इकोल 2 K मिलेगा 2 बाई 7 तो यह क्या हो जाएगा M अनुपात N तो बिंदू P A B को दो अनुपात साथ में विवाजित करता है M अनुपात N ठीके आपको वही विवाजन का सुत्र लिखना है अब देखो question number 6 question number 5 आपको practice करना question number 6 देखिए A B C D एक चत्र पूच के सम चत्र पूच के सिर्ष बिंदू है A B C D और उसके अंदर इसको X देखो यहाँ पर यह वाज है और यहाँ पर X है X और Y का मान गयाद करना है सम चत्र पूच में क्या होता है कि जो विकरण होते हैं कि विकर्ण AC का मध्य बिंदू O है और BD का मध्य बिंदू O है दोनों का मध्य बिंदू से मोता है दोनों विकर्ण एक दूसरी को एक ही मध्य बिंदू पर प्रति छेतित करते हैं तो पन क्या करेंगे AC का मध्य बिंदू और BD का मध्य बिंदू क्यात करेंगे और दोनों कै सब्सक्राइब करना है तो इसका निर्देशन क्या होगा देखो सपोज यह है एकस वन वाई वन यह है एकस टू वाई टू और यह है एकस वाई यह मध्य बिंदू है क्या है मध्य बिंदू तो बिंदू एकस हो जाएगा एकस वन प्लस एकस टू अपॉन टू एकस क्या होगा एकस वन प्लस एकस टू अपॉन टू और वाई होगा वाई वन प्लस y2 upon 2, ओके, तो ये है, मध्य बिंदू के निर्देशांग, xy, अभी देखो, जब ac का मध्य बिंदू की बात कर रहे हैं, तो ये x1, y1, और c का x2, y2, ओके, इसमें मान रखेंगे, जब आपन विकर्ण bd की बात कर रहे हैं, तो b का तो x1, y1, और x2, y2, या आपको खास्तियान रखना है, ac का मध्य बिंदू के लिए x1, y1, x1, y1, और x2, y2, ये ac का मध्य बिंदू, bd के लिए b को x1, y1, और d को x2, y2, ओके, इसके अंदर मान रखेंगे, फिर देखो, मान रखने के बात अपने को क्या मिला, x1, x2 का मान रखा, y1, y2 का मान रखा, इधर भी x1, x2 का मान रखा, y1, y2 का मान रखा, ये हो जाएगा, 2 प्लस 6, 8 अपन 2, ये हो जाएगा, 4 प्लस 3, 7 अपन 2, ओके, बाकी तो x प्लस 1 अपन 2 है, और y प्लस 5 अपन 2 है, इसका x निर्दे सांग ये है, इसका ये है, जब यह दोनों बराबर करेंगे, x plus 1 upon 2 equal to 7 upon 2, यह जो हर वाला 2 है वो कटो जाएगा, तो x plus 1 equal to 7, तो x equal to 7 minus 1 equal to 6, इसी तरह से यह इसका y निर्देशांक और इसका यह y निर्देशांक, यह दोनों आपस में बराबर होंगे, y plus 5 upon 2 equal to 8 upon 2, हर वाला 2 कटो जाएगा, तो y plus 5 equal to 8, 5 क इधर लियाएगे, तो minus, y equal to 3, तो x कमान कितना मिला, 6 और y कमान 3, अभी देखो, सेम मध्य बिंदू, और विबाजित करने वाले, किस अनुपात में विबाजित करते, उसके base पे, जो अभी अपन ने प्रस्न किये हैं, उसी base पे 789, यह तिनों प्रस्न है, यह आपको practice करन है, पेले जो मैंने प्रस्न किये है, उनको अच्छी तरह, एक से दो बार, अगर तो भी समझ में नहीं आए रहे, तो तीन बार practice करो, और उसके बाद 789 आपको question self practice में दे रहा हो, ओके, next रपन करेंगे एगले वीडियो में, thank you